अब दूसरी बात, अगर मैं आपसे एक सवाल बोलूं कि मुझे बताओ हेलो मुझे प्रिंट कराना है एक बार, आप क्या बोलोगे? प्रिंटफ में क्या लिखो? मैं आपसे बोलूं दो बार कराना है तो आप क्या बोलोगे? दो बार हेलो लिखो। मैं आपसे बोलूं हेलो पांच बार प्रिंट कराना है तो आप बोलोगे printf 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 पांच बार हेलो लिखो। मैं आपसे बोलूं सौ बार हेलो प्रिंट कराना तो आप हो सकता है फिर यही जवाब दो, सौ बार प्रिंटफ लिखो। सही जवाब है ना, गलत थोड़ी है। मैं बोलूं पांच सौ बार हेलो प्रिंट कराना है तो आप फिर बोलोगे प्रिंटफ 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 करते हुए पांच सौ बार लिखो। सही जवाब है, लेकिन हमारे पास उसका एक सॉल्यूशन है। जब आपको लगे किसी एक लाइन को बार बार चलाना है, किसी एक लाइन को, जब ऐसा आपको लगे तो आप फॉर लूप को यूज करोगे। फॉर लूप का काम होता है किसी एक लाइन को बार बार चलाना। इफ का काम होता है कि अगर if true रहे कंडीशन तो उस लाइन को चलाना एक ही बार। फॉर लूप और इफ में बहुत फर्क है। इफ मतलब वो कंडीशन चेक करके उस लाइन को चलाएगा कि नहीं, ये तय होता है। फॉर लूप में क्या होता है, किसी लाइन को बार बार चलाने में मदद मिली। कौन हजार बार लिखते बैठेगा? नहीं सीखना फॉर लूप तो आप हजार बार लिख सकते हो, ये भी चलेगा, लेकिन ऐसे हम नहीं करेंगे। सर मैंने क्लास जाना छोड़ दिया है, डेमो में गया था लेकिन आपका पढ़ाना पसंद आया तो बंद कर दिया क्लास जाना। तो ठीक है, ऑफलाइन की क्लास देखो, हमारा क्लास नासिक में होता है। अभी यहाँ पे देखो मैंने लिखा हुआ प्रिंटफ हेलो। मुझे क्या चाहिए पता है? इसको ना पांच बार चलाना है या पांच सौ बार चलाना है। एक सिंटैक्स है फॉर लूप का, वो देखो कैसा होता है। आपको फॉर लिखना पड़ेगा, ये मेन के अंदर लिख रहा हूं मैं, अभी मैंने मेन लिखा नहीं लेकिन उसके अंदर ही लिखना पड़ेगा। ब्रैकेट्स लगाने पड़ेंगे, कुछ तो लिखना पड़ेगा। फिर फॉर लूप का कहना, मेरे करली ब्रैकेट्स के अंदर जो लाइन लिखी होगी मैं सिर्फ उसी लाइन को पांच सौ बार चलाऊंगा, बाकी अगर आप बाहर लिखोगे तो मैं उसको नहीं चलाने वाला। जैसे कि ये मेरे करली ब्रैकेट्स के अंदर जो लाइन होगी मैं उसे पांच सौ बार चलाऊंगा, लेकिन देख के कहां पता चल रहा है पांच सौ बार चलाना है, यही तो बताना है उसके अंदर कितनी बार चलाना है बस। अब वो चीज अंदर लिखते हैं। देखो आप क्या करो पता है, एक मेमोरी बना लो।
बताता हूं क्यों। मेमोरी का नाम आई भी रखा तो चलेगा, जेड भी रखा चलेगा, एक्स भी रखा चलेगा, कुछ भी चलेगा। अब किताब में आई है इसलिए हम आई लिख देते हैं। हाँ, लेकिन आई इंडेक्स को रिप्रेजेंट करता है। आगे मुझे एरे पढ़ाना है तब मैं बात करूंगा क्या होता है एरे, जाने दो। आई नाम की मेमोरी आपने बनाई है। आपको यहाँ क्या लिखना है पता? आई को जीरो से शुरू करो, आई जब तक छोटा है किससे, पांच सौ से, तब तक आई को बढ़ाते रहो। आपने ऐसा लिखा है, ये एक से बढ़ाना होता ना, आई प्लस प्लस। सीक्वेंस बताता हूं कौन कैसे चलता है, वो ध्यान देना। आपको यही चीज तो पता नहीं होती और बाद में फिर इंटरव्यूज के टाइम पे प्रॉब्लम होती है। सबसे कम, पहले कंपाइलर यहां आया होगा, मेन के अंदर से आए, एक मेमोरी बनाई आई नाम की, लिख दिया। फिर उसने देखा अरे फॉर लूप है, मतलब मुझे फॉर लूप के अंदर जाना पड़ेगा और मुझे बहुत किसी लाइन को बार बार चलाना पड़ेगा, ऐसा सोच के वो अंदर आया। उसे कौन मिला? I equal to zero, I में जीरो रखने की बात हो रही है, तो यहाँ पे जीरो रख दिया मैंने। अब आगे फिर वो और आगे आता है, देखता है क्या आई छोटा है पांच सौ से, तुम बताओ। छोटा है। आई कितना है? जीरो है। क्या जीरो छोटा है पांच सौ से? तो वो ना आगे नहीं जाएगा, देख लो, वो अंदर आएगा। वो सोचेगा चलो छोटा है ना, तो इस लूप के अंदर करली ब्रैकेट के अंदर जो लाइन है मैं उसको एक बार चलाता हूं। तो वो आएगा, इस लाइन को चलाएगा, तो आउटपुट स्क्रीन पे आपको क्या दिखेगा? हेलो। लेकिन जब वो यहां पहुंचेगा तो इसको छोड़ के बाय को नहीं प्रिंट कर देगा, वो अंदर ही रुकेगा। जब यहां पहुंचेगा तो क्या होगा, इस करली ब्रैकेट के पहले आई को बढ़ाएगा, वो डायरेक्ट जाएगा इधर से इधर जाके इसको बढ़ा के आएगा। ये बढ़ गया, कितना हो जाएगा ये? वन। जैसे ही वन हुआ उसके बाद ये वापिस से इधर आएगा। क्या वन भी छोटा है होता है पांच सौ से? हाँ, तो फिर से अंदर आएगा, क्या प्रिंट करेगा? हेलो। फिर यहां आएगा, यहां से फिर भाग के जाएगा इधर, फिर आए बढ़ के कितना हो जाएगा? टू। फिर चेक होगा क्या टू भी छोटा होता है पांच सौ से? हाँ, फिर से हेलो। और उसके बाद यहां पे आएगा, फिर बढ़ेगा, ये थ्री हो जाएगा। क्या थ्री भी छोटा होता है पांच सौ से? हाँ। ऐसे करते हुए सारे नंबर्स प्रिंट हो जाएंगे। चलो मान लेते हैं ये फोर नाइंटी नाइन हो गया, बढ़ते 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 फिर चेक होगा क्या फोर नाइंटी नाइन भी छोटा होता है पांच सौ से? हाँ, हेलो, फिर से प्रिंट हुआ। फिर आए बढ़ के हो जाएगा पांच सौ, होगा जरूर, बढ़ेगा जरूर। पांच सौ होने के बाद फिर चेक होगा क्या पांच सौ पांच सौ से छोटा होता है क्या? नहीं। तो अब आप लूप के बाहर आओगे और बाय प्रिंट होगा आखिरी बार।
और अच्छा किया आपने जीरो से शुरू किया। वैसे भी अगर आप चाहो तो बाद में प्रिंट कराओगे आई को, तो जानते हो क्या प्रिंट होगा, कौन बताएगा? बाय के बाद क्या प्रिंट होगा, आई की वैल्यू कितनी होगी प्रिंट? फाइव हंड्रेड, क्योंकि फाइव हंड्रेड जब हुआ तभी तो बाहर आए ना, फोर नाइनटी नाइन नहीं होगी। आय बढ़ के पाँच सौ हुआ, क्या पाँच सौ पाँच सौ से छोटा होता है क्या? नहीं, तो आप बाहर आए तो पाँच सौ वैल्यू उसकी फिक्स हो गई। तो कभी भी यूज कर सकते हो, पाँच सौ कहीं प्रिंट कराना है तो कर लो आई को यूज। हाँ, लेकिन अगर आपने आई में यहाँ फिर से जीरो रख दिया और फिर प्रिंट कराओगे तो जीरो प्रिंट होगा, फाइव हंड्रेड डिलीट हो, वो तो आपके ऊपर है क्या करना है। एक बार एग्जांपल दिखाई देता हूं आपको। ये सेव है, कंट्रोल शिफ्ट एन दबाया तो न्यू फाइल आता है, सेव एज कंट्रोल एस दबाया तो, और इसका नाम रख देता हूं for loop dot C. Main से प्रोग्राम शुरू होगा, लिखा मैंने मेन, उसके बाद यहाँ पे लिख देता हूँ गेट सी एच, ये भी लिख लिया। और यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा, सबसे पहले एक मेमोरी बनानी पड़ेगी एक्स नाम की, जरूरी थोड़ी आई नाम की बनानी चाहिए। फॉर I को शुरू किया जाए नाइंटी नाइन से, एक्स को, ठीक है, आई को ले जाया जाए, ये एक्स को ले जाया जाए जब तक एक्स छोटा है किससे, एक सौ पाँच से, एक्स प्लस प्लस, तब तक क्या करें, फॉर लूप का कहना है इस मेरे करली ब्रैकेट में जो लाइन लिखोगे मैं उसे ही बार बार चलाऊंगा। यहाँ सेमीकोलन लगाना भी गलत है। आप बोल रहे हो फॉर लूप शुरू करो और फॉर लूप को एंड कर दो, एंड कर दो तो क्यों करली ब्रैकेट लगा रहे हो फिर फिर आप गलत कर रहे हो। चलो ऐसा रहने देता हूं, यहां पे लिख देता हूं printf a printf b, back slash n यहां पे भी लिखता हूं, बस रहने देते हैं। ए बी प्रिंट हो फिर लाइन बदले, अच्छा ऐसा लिखा, बी के बाद लाइन बदले। जब एक्स नाइंटी नाइन होगा तो ए बी प्रिंट होगा, फिर हंड्रेड होगा, क्या हंड्रेड भी छोटा है एक सौ पाँच से? हाँ, फिर से ए बी प्रिंट होगा, फिर वन हंड्रेड एंड वन होगा, वन जीरो वन, क्या वन जीरो वन भी छोटा है वन जीरो फाइव से? हाँ, फिर से ए बी। क्या वन जीरो टू भी छोटा है? हाँ, ए बी। वन जीरो थ्री भी छोटा है, ए बी। वन जीरो फोर भी छोटा है, ए बी। वन जीरो फाइव छोटा है क्या? नहीं, लेकिन जरूर वो वन जीरो फाइव होगा, चलेगा नहीं। क्यों? क्योंकि कंडीशन मैच नहीं हुई। जब तक कंडीशन मैच नहीं होती तब तक चलता रहेगा, कभी मैच नहीं हुई तो इनफाइनाइट लूप में भी चलेगा। होता है ऐसा, करके दिखाता हूं। यहाँ पे सेमी कोलन नहीं इसलिए एरर आई। ये देख सकते हो यहाँ पे एक दो तीन चार पांच छह बार प्रिंट हो रहा है।